आज इस वीडियो में हम bhojpuri की कुछ ऐसी एक्ट्रेस के बारे में बात करने वाले हैं जिन्होंने शादी तो की लेकिन शादी करने के बाद भी ये एक्ट्रेस आज भी सिंगल है। नंबर एक पर नाम है पाखी हेगड़े का। bhojpuri actress पाखी हेगड़े की शादी कुछ साल ही चली लेकिन इनके दो बच्चे हैं। तलाक के बाद बच्चे पाखी के साथ ही रह रहे हैं, लेकिन एक्ट्रेस ने दूसरी शादी नहीं की। नंबर दो पर नाम है रश्मि देसाई का। टीवी से अपने करियर की शुरुआत करने वाली रश्मि देसाई ने कुछ bhojpuri फिल्मों में भी काम किया है। इन्होंने साल 2012 में एक्टर नंदिश संधू के साथ शादी की थी लेकिन कुछ साल बाद तलाक ले लिया था। अब रश्मि का भी पूरा फोकस अपने करियर पर ही है। रश्मि कई रियलिटी शोज में नजर आ चुकी है, जिनमें से एक बिग बॉस भी है। रश्मि अब टीवी सीरियल के अलावा म्यूजिक एल्बम भी कर रही है, लेकिन एक्ट्रेस ने आज तक शादी नहीं की। नंबर तीन पर नाम है अंजना सिंह का। एक्ट्रेस अंजना सिंह ने साल 2013 में एक्टर यश कुमार से शादी की थी लेकिन कुछ साल बाद इनका तलाक हो गया। इस कपल को एक बेटी है जो अंजना के साथ रहती है। अंजना अब अपने करियर पर ध्यान दे रही है। नंबर चार पर नाम है alina sheikh का। साल 2016 में एक्ट्रेस alina sheikh ने मुदस्सिर बेग के साथ शादी की थी। कुछ सालों बाद ये कपल अलग हो गए और अब अलीना अकेले रहती है। उनका पूरा फोकस फिलहाल अपने करियर पर है। नंबर पांच पर नाम है श्वेता तिवारी का। एक्ट्रेस श्वेता तिवारी टीवी के साथ साथ bhojpuri सिनेमा में भी काम किया है। श्वेता तिवारी ने दो शादियां की लेकिन दोनों असफल रही। इन दोनों शादियों से उन्हें दो बच्चे भी है, लेकिन अब श्वेता अपने बच्चों के साथ अकेले ही रहती है। श्वेता को एक बेटी और एक बेटा है जिनके साथ वो बेहद खुश है। श्वेता अपने करियर पर फोकस कर रही है। दोस्तों, ये रही तलाकशुदा bhojpuri actress.